हाई फ्रेंड्स रे कृष्णा ये गाना जिस ओरीजनल पट्टी में रेकॉर्ड किया गया है उस पट्टी में या उस स्केल में आम संगीत प्रेमी हायर नोट्स ठीक तरह से गा नहीं पाते और इस गीत की मधुरता खो जाती है एक दो नोट्स नीचे करकर गाने से गीत की मधुरता बिलकुल बिढ़ती नहीं है और आम गयक गाई का आसानी से खायर नोट्स ले सकते हैं वो ही मधुरता रख सकते हैं जो ओरीजनल रेकॉर्डिंग में पाई जाती है और जब गायक गाई का अपनी वोकल रेंज में उनका ये पसंदीदा गाना जब इफेक्टिवली गाते हैं तो अनन्द पाते हैं आपकी वोकल रेंज आप जरूर बढ़ा सकते हो जिसके लिए टास्त्रिय एक्सरसाइज करने की जरूरत रहती है तो जब तक आपके higher notes ठीक तरह नहीं लगते तब तक आप ये मेरे videos देख कर गा सकते हो जिनमें एक डो notes scale नीचे किया हुआ होता है दूसरी बात मेरे इन videos में lyrics stationary है अच्छे singers को lyrics की जरूरत ही नहीं पड़ती उनको सारे शब याद रहते हैं काराओ के tracks जो highlight होते हैं lyrics के हिसाब से उसकी तो बिल्कुल जरूरत नहीं रहती क्योंकि अकसर ऐसे tracks उनके शब्द जो highlight होते हैं वो ताल के साथ synchronized नहीं रहते और जब singers वो highlight शब्दों को देखकर गाते हैं तो वो भी ताल में चूकते हैं चलो आपको शब्द याद नहीं है इसलिए lyrics की जरूरत है कोई बात नहीं यह essay tracks आप देखिए जहां पे stationary lyrics होता है इससे आपको शब्द याद रखने में मदद मिलती है जब आप ताल और सुर में अच्छे हो और lyrics आपको याद है तो आप वो गाना जब गाते हो तो उसमें emotions automatically आ जाती है नहीं तो होता क्या है आपका 50% attention वो lyrics पढ़ने में जाता है और आपके चेहरे पे उस गाने में जो emotions छुपे हैं वो छुप जाते हैं तो आइंदा कोशिश कीजिए आपके पसंदिदा गानों के शब्द याद रखें और सुर और ताल में गाना गाए All the best friends All the best friends All the best friends झाल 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 झाल